कुल्बॉरी क्लास पूर्ट तुड़े आपको एक्सराइज 3 इस्ट्रेंट एक्सराइज 2 में रोमन नमबर्स जो थे उसमें फर्स्ट रो फॉल आपको 1 सिली के 50 तब रोमन नमबर्स लिखने होंगे इसके बाद आपकी जो भी एक्सराइज दे रखी है उसको फिल करने है उ उसमें भी आपको रोमन नमबर्स के प्रॉब्लम हो रही है तो आप बूस सकते हैं ओके स्ट्रेंट नेक्स्ट टॉपिक एडिशन एंड सब्रेक्शन फर्स कुशन है फिल इंदा ब्लैंस ओके तो फर्स्ट है आपका एडिशन ये भी आपको क्या करना एड करना 1,4,3,5 मे तो आप क्या करेंगे? 0 सो एड करेंगे तो आप किसी भी नमबर्स में अगर 0 एड करते हैं तो आपका स्ट्रेंट इस वही आजाएगा 1,4,3,5 ये आपका स्ट्रेंट इस वही आजाएगा ओके? then 5,8,6,9,0 हम आपको ये आड करना है तो देखें 9 में जब 1 एड करेंगे तो कितना आएगा? 0, carry का 1 आजाएगा, फिर 9 के साथ जब 1 एड करेंगे तो कितना आएगा? 10, तो सिर्फ 0 आजाएगा, सिर्फ carry का 1 यहाँ पे फिर आजाएगा, 6 प्लस 1, 7, ओके? and then 5 और 8 ऐसे कितने हैं? ठीक है? ये आपका आगिया तो देखें इसी तरीके से आपको य करने हैं, ठीक है? कोशन नमबर 2 में, सी, कोशन नमबर 2, अब आपको कोशन नमबर 2 में एड करना है, ठीक है? आपका एड, तो 6 प्लस 3 कितना हो जाएगा, 6 और 3, ये मेंज 9, ओके? 1 प्लस 4 जब आएड करेंगे, तो 1 प्लस 4 कितना हो आप 5, ओके? 10, 4, प्लस 3, 4, और 3, 7, ठीक, 2 प्लस 7 कितना हो आप, 9, ओके? तो ये आपका एडिक्शन है, रिवाइड एक्सराइज में, फर्स्ट आपका फिलिटर ग्रेंग का, सेगेड एडिक्शन और थर्डर सब्रेक्शन, तो सब्रेक्शन में, अगर सपोर्ट है किसी के का, पर्सके सब्रेक्शन है, तो ये रिवाइड एक्सराइज जो है आपकी, वो आपको फेयर भूर्ट में एडिक्शन तेक्शन हरसे है, फिलिटर ग्रेक्शन में अब्सराइज को अपकी, अपको फेयर भूर्ट में कफ्लेत करने हिए, ऑके स्टुडेट。 I hope you all understand, if you have any questions, कि यह पूस्वाइब एक प्राफू खट प्राफूट जो पार्फूट